स्वागत है आप सबका स्टेडी फॉर सिविल सर्विसेस पर इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे पॉलिटिक्स इनिडिया सिंस इंडिपेंडन्स इस इंसेर्टिक अध्याय आर्ट शेत्री आकांग शाय अध्याय आर्ट पर यह हमारा पार्ट टू है पार्ट फर्स्ट में हमने चर्चा की थी जम्मु कश्मिर के सिच्वेशन के बारे में पार्ट टू में हम डिसकस करने वाले है दोस्तो पंजाब के बारे में जो चलिए इससे स्टार्ट करते हैं अगर आप UPSC या अधर स्टेट PCS के लिए तैयारी कर रहे हो तो आप हमारे पेट ग्रूप को जोईन कर सकते हो इसके संबंद में अधिक जानकारी के लिए दिये गए नंबर पर आप कॉल कीजिए दोस्तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन कीजिए जहां आपको फ्री स्टेडी मटेरियल और वीडियो नोटिफिकेशन्स मिलेंगे इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी बहशा के आधार पे हमारे देश में बहशा के आधार पे राज्यों की जो रचना की गई राज्यों को जो रियर्गनाईस किया गया था राज्यों की जो बौंडरी थी इसमें जो तबदिली की गई थी बदलाओ किया गया थे On the Basis of Language ये 1950 से शुरू हो चुके थे बट पंजाब को दोस्तो इसके लिए 1966 तक वेट करना पड़ा 1966 में पंजाबी speaking states को create किया गया ठीक है पंजाब में अकाली दल था दोस्तो जिसे form किया गया था 1920s में और ये एक major political wing था 6 का ठीक है Had lead the movement for the formation of Punjab सुबा और पंजाब सुबे के formation के लिए अकाली दल नहीं moment को lead किया था अकाली दल नहीं आंदोलन किया था और इस आंदोलन के जो leader थे ये अकाली दल से थे तो इस slide में हमने क्या देखा इस slide में हमने देखा दोस्तों कि पंजाब को 1996 में create किया जाता है मतलब create किया जाता है पंजाबी speaking states स्टेट्स बाश्या के आदार पे दूसरे जगाओ पे हमारे देश में 1950 से इसकी शुरुवात हो चुकी थी पंजाब में अकाली दल था जो 1920 में बनता है और अकाली दल ने ही इस मुवमेंट को लीड किया था जिस मुवमेंट के तहत पंजाबी सुबा बनाया गया चली आगे चलते हैं अब उस समय के political context को समझते हैं देखे दोस्तो स्टेट्स के reorganization होने के बाद अकाली दल दो बार पावर में आता है 1967 में और 1977 में और 1977 में अकाली दल दो बार सक्ता में आता है इने coalition करना पड़ता है अकाली discover that despite the redrawing of the boundaries their political position remain precarious दीखें दोस्तो अब boundaries को तो reorganize कर दिया गया था but boundaries के reorganization होने के बाद भी अकाली दिल को एक बात समझ में आती है कि दोस्तो ऐसा तो कर दिया गया है पंजाबी speaking state तो बन गया है बड़ इनकी position इतनी strong नहीं है पंजाब में इसके पीछे reasons यहाँ पे दिया गया है दोस्तो इनके government dismiss कर दी गई थी center के द्वारा ठीक है they did not enjoy strong support among the Hindus Hindus इने strong support नहीं करते थे Hindus में इतने popular नहीं थे Sikh community Sikh community में भी दोस्तो religious communities थी Sikh communities में भी religious communities exist करती थी और इनके बीच में भी differences थे जैसे के on the basis of caste और on the basis of class line right Congress को जादर support मिलता था दोस्तो पंजाब में दलित Hindu Sikhs इनके और से as compared to Akalis मतलब Akalis को इतना support नहीं मिला जितना support Congress को मिलने लगा दलित Hindus और Sikhs के और से ठीक है तो यह वहां की political situations थी एक बार फिर से देखते हैं इस slide में हमने क्या देखा इस slide में हम political context के बारे में बात कर रहे हैं प्रिवेस स्लाइड में हमने देखा था कि स्टेट को रिया और्गनाईज कर लिया गया था 1966 में स्टेट 1966 में रिया और्गनाईज होता है on the basis of language 1920 में दोस्तो अकाली दल का यहाँ पर formation हुआ था और अकाली दल नहीं एक major moment को lead किया था जिस moment के तहत result देखने को मिलता है 1966 में पंजाबी speaking state बनता है पंजाबी सुभा बनता है right political context में अगर हम चर्चा करें तो हम यह देखने को मिलता है कि reorganization होने के बाद जो अकाली है यह दो बार सत्ता में आते है 1967 में और 1977 में दोनों ही बार इन्हें दोस्तों पूरी तरह से majority नहीं मिलती है और इन्हें गड़बंदन की सरकार coalition की सरकार चलानी पड़ती है okay अकालियों को यह भी समझ में आता है दोस्तों अकालीस को यह भी समझ में आता है कि state की boundaries तो अब बदल दी गई है इसके बावजूद भी उनकी जो political position नहीं इतनी strong नहीं है government को dismiss किया जाता है center के दोरा यह पूरे तरह से support भी enjoy नहीं करते दोस्तों हिंदूस के बीच में मतलब हिंदूस का community जो पंजाब में रहती थी यह अकालीस को support नहीं करती थी Sikh community में भी दोस्तो religious communities हुआ करती थी और इसमें भी differences देखने को बिलते थे on the basis of caste और on the basis of class के line पे Sikhs, Hindus और Dalit यह जादा support करते थे Congress को as compared to अकालीस ऐसा अनुभो अकालीस को आ रहा था यह चीज़े इने समझ में आ रही थी के state के reorganization करने के बाद भी इनकी position पंजाब में उतनी strong नहीं है उतनी मजबूत नहीं है 1970 में दोस्तो अकालीस का एक section एक ऐसी demand करने लगा जो कि political autonomy की demand टी पंजाब region के लिए पंजाब region को political autonomy दी जाए ऐसी demand 1970 से एक section करने लगा था यह section भी अकाली में इसे ही था और यह इनके resolution में दोस्तो reflect होता है यह इनके resolution में reflect होता है जिसे pass भी किया गया था और इसे अनंतपुर साहिप में जो conference हुआ था 1973 में वहाँ इसे pass किया गया था अनंतपुर साहिप resolution जो था दोस्तो यह बात करता है regional autonomy की और यह बात करता है कि इन्हें regional autonomy मिलनी चाहिए और center states की relationship को देश में फिर से redefine करना चाहिए ठीक है resolution इस चीज पर भी बात करता है दोस्तों कि जो aspiration है sick com की community or nation sick com and declare its goal as attaining the goal bala dominance or hegemony of the six ठीक है तो इस resolution में बात की गई थी दोस्तों कि sick com की aspiration है कि वो बोल बाला को achieve करना चाहती है मतलब एक तरीके से hegemony को achieve करना चाहती है dominance बनाना चाहती है अपना पंजाब में the resolution was plea for strengthening the federalism resolution में दोस्तों federalism को strength करने की बात भी कही गई थी but it could also be interpreted as plea for separate sick nation but देखे दोस्तों इस चीज को separate sick nation के रूप में जादा देखा गया अब अकाली government को dismiss किया गया 1980s में 90s 80s में government को dismiss करने के बाद दोस्तों इनके और से एक movement launch किया गया और यह movement था एक question के उपर because उस समय एक question पंजाब में चढ़ रहा था और यह था water distribution के उपर ठीक है जो पंजाब और इसके जो neighboring states है इनके बीच में water distribution को लेकर एक dispute था और दोस्तों इसी का political issue बनाया गया और एक तरीके से कहा जाए तो इस question को lead किया इस movement को lead किया अकाली दलने a section of the religious leader raised the question of autonomous sick identity जो religious leaders थे इन religious leaders ने एक फिर से question यहाँ पर लेकर यह आए कि एक तरह से हमें autonomous sick identity चाहिए मतलब खुद को autonomy मिलनी चाहिए sick identity के base पे the more extreme element started advocating secession from India and the creation of khalistan आप देखिए दोस्तों इसमें जो more extremist element थे इन्होंने पेरवी करने शुरुआत मतलब इन्होंने पेरवी करना start कर दिया secession की secession का आरत होता है अलग होना I think कि हम Indian union से अलग होते हैं और एक नए राष्टर को बनाते हैं एक नए देश को बनाते हैं जा सिर्फ पंजाबीज होंगे और यह देश होंगा दोस्तों खालिस्तान अपने खालिस्तान के बारे में तो सुनाई होंगा अब वाइलेंस भी होना यहाँ पर शुरू हो जाता है पंजाब स्टेट में वाइलेंस कैसे मतलब वाइलेंस पंजाब में होता है दोस्तों और जो leadership होती है इस movement की यह leadership moderate leader से transfer होती है extremist leader के और extremist elements के और जिससे arm insurgencies में आ जाती है जो militant होते है दोस्तों यह अपना headquarter बनाते है सिख धर्म का जो holy shrine है golden temple जो की अम्रिस सर में है इस जगह को इस पवित्र जगह को यह militant अपना headquarter के रूप में इस्तमाल करते है ठीक है और दोस्तों इस वज़ा से क्या होता है एक तरीके से arm trust शुरू हो जाता है जून 1984 में यह date याद रखना जून 1984 में इंडियन गवर्मेंट operation blue star इस code name से army action करती है golden temple पर operation का code name था operation blue star और golden temple पर इसके तहत army action की कारवाई की गई थी इस army operation में क्या हुआ दोस्तों government तो successful रही militants को वहाँ से बाहर निकालने में बट इस army operation में जो historic temple है इसे damage हुआ और temple damage होने के वज़ा से Sikh communities के जो sentiment है यह आहत हुए इसे hurt हुआ ठीक है और एक बड़ी संक्या में एक बड़े proportion में जो Sikh से इंडिया में और जो abroad में भी रहते हैं यह लोग इस military operations से खुश नहीं थे इस military attack को उनके faith के उपर attack माना गया ठीक है और इसी से दोस्तों जादा एक तरीके से push मिला militant को extremist groups को इसके बाद दोस्तों एक और complicated event सामने आता है still more tragic turn of event complicated the Punjab problem further और इससे यह जो पंजाब की situation थी यह और खराब हो जाती है और यह problem complicated हो जाती है operation blue star का दोस्तों दो लोगों के द्वारा revenge लिया जाता है और यह revenge लिया जाता है भारत की उस समय के prime minister की prime minister की हत्या करकर 31 October 1984 की यह बात है जब prime minister इंद्रा गांदी जी का assassination हुआ था दोस्तों और यह assassination वो जहां रहती थी वही हुआ था और इनके ही bodyguard के द्वारा किया गया था because यह दोनों bodyguard six धर्म थे और दोस्तों इन्हों ने यह कहा था कि यह operation blue star का एक तरह से revenge इनके द्वारा लिया गया है तो यह event हमें देखने को मिलता है इसके बाद operation blue star के बाद जिसमें इंद्रा गांदी जी का assassination किया जाता है अब देखें दोस्तों इंद्रा गांदी जी का assassination होने की वज़ा से पूरा देश एक तरीके से shock था और इस development का एक असर यह हुआ के दिल्ली और दिल्ली के आसपास के जो इलाके थे northern इंडिया के वहाँ पे six के खिलाप एक तरीके से हिंसा बढ़ गई और इन्हें हिंसा का शिकार बनाया गया ठीक है इन्हें टार्गेट किया गया इसमें क्या हुआ दोस्तों की और यह चीज़ अल्मोस्ट एक हफ्ते तक चली और दोस्तों देश में अलग अलग जगाओ पर भी इनके खिलाप अटैक किये गया है और इसमें कुछ जगों का यहाँ पर नाम मेंशन किया गया है कानपूर बोकारो और चास राइट कि मेनी सिक्स फैमिलीस्ट लॉस्ट दयर मेल मेंबर और दस सपर्ड़ ग्रेड इमोशनल एड हैवी फाइनांशल लॉस्ट तो काफे इस फैमिलीस्ट ने अपने मेल मेंबर को इस दंगो में 1984 के जो दंगे हुए थे दोस्तों स्विक दंगे के नाम से यह जाने जाते हैं इसमें अपने लोगों को खो दिया था जो इनके लिए एक तरीके से इमोशनल एज़ एज़ फाइनालिशल लॉस्ट भी था वाट हर्ड़ दसीख मोस्ट वास्ट गवर्मेंट तुक अ लॉंग टाइम रेस्टोरिंग नॉर्मन सी देखे दोस्तों एक और बात यहां पर सिक्स को हर्ड कर जाती है जो कि हमारे गवर्मेंट का रिस्पांस है यह जो दंगे हो रहे थे इन दंगों के प्रति और देखे से टंगे ऐसी है उतने जल्दी से जल्दी इसे रोका नहीं गया ऐसी जर्टोर्मेंट पर तुकेर और जो दोस्तों इस में इन DAY इनND नेता को इसमें पनिश्मेंट दी गई है 20 साल के बाद इस गटना के 20 साल के बाद पार्लमेंट में 2005 किये बात है उस समय कि प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंग जी ने इसके लिए इन्होंने माफी मांगी ती देश से 2005 में किया गया था और यह प्राइम मिनिस्टर थे उस समय मनमोहन Spring हमारे इंडिया के आप जिए आप दोस्तों पीस के और रिट रोड टु की समझते और अब तक हम ने क्या देखा की 1966 में भाषा के आधार पे पंजाब स्टीट कि निर्मिती होती है पंजाब स्टेट की निर्मिती होती होती है दोस्तों मतलब boundaries में कुछ change किया जाता है जहां पें पंज़ाभी speaking लोग होते हैं इन्हें हर्याना है मतलब Hindi speaking वालो से अलक किया जाता है एक तरीके से यह जो दूसरी बाचा बोलने वाले हैं इन से अलग किया जाता है, मतलब 1966 में जो मेजर स्पीकिंग एरिया है, पंजबी स्पीकिंग एरिया है, ये एक स्टेट के रूप में डिकलेर किया जाता है, as a separate स्टेट के रूप में, 1920 में दोस्तों वहां का जो एक दल था, जिसे अकाली दल कहते हैं, इसने इस मोवमेंट को सरकार कोलियेशन की होती है, गड़ बंदन की होती है दोस्तों, बाद में ये भी एक बात समझ में आती है, कि हम बॉंडरिस्तों रे और्गनाईज कर चुके है, बट अभी भी हमारी जो पुजिशन है, पंजाब में, पॉलिटिकल पुजिशन इतनी स्ट्रॉंग नहीं है, ठीक है, और इसी से फिर आगे हम आते हैं, कि सेपरेट पंजाबी नेशन की डिमांड होती है, खालिस्तान के नाम से, ऑपरेशन ब्लू स्टार किया जाता है, ऑपरेशन के ब्लू स्टार के रिस्पांस में इंदरा गांदी जी की हत्या की जाती है, उनका असासिनेशन किया हैं, जिसमें निरपराद, निरदोश लोगों की जाने जाती है, और सिकों को इसमें टार्गेट किया जाता है, इसके बाद दोस्तों, 2005 में उस समय के प्राइम मिनिस्टर मनमौन सिंग, इस बात के एंटी सिक्स वाइलेंस की वज़ा, मतलब एंटी सिक्स वाइलेंस जो हु जाते हैं, इंद्रा गांदी जी के हत्या के बाद, ये शुरुवात करते हैं, बातचीत से, और दोस्तों, जो मौडरेट अकाली लीडर्स होते हैं, इनके साथ बातचीत स्टार्ट की जाती है, जुले 1985 में ये बातचीत एक तरह के अग्रिमेंट तक पहुशती है, जिस अग्रिमेंट को नाम दिया जाता है, राजी उगांदी लोंगेवाल अकॉर्ड, और पंजाब अकॉर्ड, वास स्टेप तुवर्ड ब्रिंगिंग नॉर्मल्सी नॉर्मल्सी टू दी पंजाब, और ये एक स्टेप थी दोस्तों, जिस से पंजाब में चीजे सामानने होने वाली थी, राइट, इट वास एग्रिट दैट चंदिगर्ड वुड बी ट्रांसफर्ड तु पंजाब, अब देखे दोस्तों ये जो अकॉर्ड हुआ था, पंजाब अकॉर्ड भी जिसे कहते है, राजी उगादी लोंगेवाल अकॉर्ड भी जिसे कहते है, इसमें क्या च पंजाब और हरियाना के बीच में इस पर काम करेंगा, एक ट्रबिनल बनाया जाएंगा, वुड बी सेट आउट तू डिसाइड रिवर रिवर वाटर का जो इशु था, रावी ब्यास के नदी के पानी का, इसे साल किया जाएंगा, इसके लिए ट्रिबिनल बनाया पंजाब, हरियाना और राजिस्तान के बीच में ये पानी शेरिंग का इशु चड़ रहा था उस समय, the agreement also provided for a compensation to and better treatment of those who affected by the militancy in पंजाब, जो लोग militancy के वज़ा से affected हुए थे पंजाब में, इन लोगों को दोस्तों better treatment दी जाएंगी, ठीक है, ऐसी भी इसमें बात कही गई थी, better health treatment दी जाएंगी, ऐसी भी बात इसमें कही थी, the withdrawal of the application of armed forces special powers act in पंजाब, जो असपा एक्ट है दोस्तों, इसे भी पंजाब से withdrawal किया जाएंगा, ऐसी भी बात कही गई थी the Punjab Accord में, अब हम यहाँ पर देख सकते हैं, हम बात कर रहे हैं कि peace establish करने की कोशिश की जा रह और इसी का एक step था कि राजियोगांदी जी और लूंगेवाल सहाब इनके बीच में accord होता है, एक समझोता होता है, ओके, बड़ दोस्तों, peace को establish करना इतना आसान नहीं था, यह जो violence की cycle थी, यह एक decade तक चलती रही, ठीक है, militancy और counter insurgency जैसी गटनाए वहाँ पर गटती र रही, ठीक है, बड़ दोस्तों, इस से क्या होता है, बाद में, अकाली दल एक तरह से fragmentation का स्विकार होता है, इसमें भी एकता नहीं रहती, और जो central government होती है, दोस्तों, यह यहाँ पर president rule को impose करती है, politically it leads fragmentation of the अकाली दल, politically दोस्तों, अकाली दल का fragmentation होता है, और central government के द्व electoral and political process were suspended, तो state में दोस्तों, normal electoral और political processes को suspend किया जाता है, it was not easy to restore the political processes in the atmosphere of suspension and violence, दीखे दोस्तों, suspension का atmosphere है, शक का महूल है, इंसा का महूल है, ऐसे में हम political processes को, political processes को establish नहीं कर सकते, right, elections conduct नहीं करा सकते, when elections were held in Punjab in 1992, बट 1992 में पंजाब में election होते हैं, और इस election में only 24% जो electors होते हैं, दोस्तों, यह वोड डालने के लिए बाहर आते हैं, देखे, militancy was eventually eradicated by the security forces, security forces ने एक तरह से militancy को eradicate करने का काम किया है, but the loss is incurred by the people of Punjab, Sikhs and Hindus like were enormous, बट जो नुकसान हुआ है दोस्तों, पंजाब का Sikhs और Hindu लोगों का यह enormous था, peace वापस आता है पंजाब में 1990 के समय में, और एक alliance, अकाली दल का बदल, और BGP का दोस्तों, यह एक major victory score करता है 1997 के election में, और पहली बार, in the first normal election in the state, in the post-militancy era, पहली बार एक normal election होता है दोस्तों, post-militancy era के बाद, the state is once again preoccupied with the question of economic development and social change, through religious identity continue to be important for the people, देखे दोस्तों, एक तरह से religious identities लोगों के लिए अपना importance बनाए रखी हुई है आज के date में भी, politics has gradually moved back along secular lines, पर politics से एक तरह से देखे तो धीरे-देरे secular lines पर वापस आ रहा है। दोस्तों, study for civil services पर आपने ये वीडियो देखा, और आप हमारे paid course को join कर सकते हो, paid course से संबंदित किसी भी तरह की जानकारी आपको चाहिए तो इस number पर आप call कर सकते हो, ठीक है। हम मिलते हैं अगले लिसन में, bye!